प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, कांग्रेस पार्टी को कभी विचार नहीं आया। हमने ऐसी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए लाए हैं। कटा बुआई के पहले, खेत में बुआई के पहले भी प्राकृतिक आपदा आ जाए तो किसान को फायदा, बुआई के बाद मुसीबत आ जाए तो भी किसान को उसका पैसा मिलेगा, कटाई के बाद भी अगर कोई नुकसान हो जाए तो भी किसान को फायदा मिलेगा। ऐसा बीमा, प्रधानमंत्री फसल बीमा, पचपन साल तक राज करने वाली कांग्रेस को सूझा नहीं था। भाइयों बहनों, देश में साढ़े तीन करोड़ किसान आज प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से जुड़े हैं। हमारे मध्य प्रदेश के छत्तीस लाख किसान उसके साथ जुड़े हैं। और प्राकृतिक आपदा में उनको जो नुकसान हुआ, बारिश न आने के कारण खेती नहीं कर पाए, कटाई के बाद ओले गिर गए, नुकसान हो गया। इतने कम समय में अकेले मध्य प्रदेश के किसानों को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत पांच हजार करोड़ रुपयों का भुगतान हो चुका है। क्यों झूठ बोल रहे हो नामदार? कितना झूठ बोलोगे, कितना किसानों को भड़काओगे? और इनके हाथ में यही एक रास्ता खुला है, झूठे वादे करो, फटी जेब में से रोज नया वादा निकालते, रोज नया वादा निकालते हैं। मैं ये दे दूंगा, मैं वो दे दूंगा, मैं ढिकना दे दूंगा, ऐसा ही कह करके कर्नाटक में घूम रहे थे। लेकिन कर्नाटक के किसान उनकी बातों में नहीं आए। कांग्रेस पार्टी को परास्त कर दिया, उनकी जितनी सीटें थी उसकी आधी कर दी। लेकिन पिछले रास्ते से देवगौड़ा जी के साथ बैठ करके फिर कुर्सी पर चिपक गए। तो लोगों ने कहा ये वादे किए थे, लाओ, अब वादे निभा नहीं रहे हैं। कर्ज माफी का किसानों का वादा उन्होंने किया था, वहां पर आज किसानों को जेल में जाने के वारंट निकल रहे हैं। कर्नाटक में किसान आंदोलन कर रहे हैं, रास्ते पर उतर करके आए हैं। कांग्रेस पार्टी का उसके पास जवाब नहीं है। और मध्य प्रदेश को किसानों को अब उसी प्रकार की हालत में ले जाने का खेल खेला जा रहा है। भाइयों बहनों, दो हज़ार आठ में, दो हज़ार नौ के चुनाव के पहले ऐसा ही खेल उन्होंने खेला था। किसानों का कर्ज माफ करने का देश भर में घोषणा की थी, क्योंकि चुनाव जीत जाए, भोले भाले किसान की आंख में धूल झोंक दी जाए। और क्या किया? कितना झूठ बोलते हैं। दो हज़ार आठ में सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक देश के किसानों का कुल कर्ज 6 लाख करोड़ रुपया था। उन्होंने कर्ज माफी की, 6 लाख करोड़ माफ होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए था? आप मुझे बताइए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए था? उन्होंने उस पर वोट मांगे थे, देना चाहिए था कि नहीं देना चाहिए था? कितना माफ किया? 6 लाख नहीं किया, सिर्फ 60,000 करोड़ किया। कहां 6 लाख, कहां 60,000 करोड़। और उसमें भी जब सीएजी का रिपोर्ट आया तो 30-35 लाख लोग ऐसे निकले जिनका खेती से कोई लेना देना नहीं था, कर्ज से कोई लेना देना नहीं था, इनके नाम से चेक निकल गए, पैसे मिल गए और वो मौज करने लग गए। भाइयों बहनों, ये उनके कौन थे, कांग्रेस के साथ उनका क्या नाता था? लेकिन उस समय सीएजी का रिपोर्ट की लोगों ने चर्चा नहीं की, क्योंकि 2G का मसला चल रहा था, सीडब्ल्यूजी का मसला चल रहा था, कोयले घोटाले का मसला चल रहा था, पनडुब्बी के घोटाले का मसला चल रहा था, हेलीकॉप्टर के घोटाले का मसला चल रहा था। इतने घोटालों के बाजार में चर्चा थी कि ये किसानों के साथ जो धोखा किया वो कभी चर्चा में ही नहीं आया।